गोरगपुर में भी सात्वे चर्ण में चुनाओ का क्या कहेंगे? सात्वे चर्ण में गोरगपुर में एक जून को चुनाओ हो रहा है तो समस्त गोरगपुर की देवतूल जनता पांस साल जैसे ये शश्वी प्रधान मंत्री मोदी जी के लाभार्थी रहे हैं एक एक लाभ पुझ्य महराज जी डबल इंजन सरकार का लाभ मिला है अब मैं सा पहले एक सांसत के रूप में अपनी भोचपुरी इंडस्टी या अंगिनत फिल्मों की शूटिंग का एक गड़ बना दिया कलाकारों से लेके सब कुछ एक रोजगार और अंगिनत सौगाद जिसको काया आप लोग गिनते आपको पता है कि गोरगपुर एक नजीर पेश क तब तैयार हो जा उस समय आगे लबा कि अब पांस साल यश्टश्वी प्रधान मंत्री जी आपके लिए दिन रात एक के इस नए भारत के शिल्पकार के रूप में गाव दिहाद गरीब किसान दलित समाज पिछडा समाज अंसुचित जात जितनी भी जातियां हैं जितना भी गरीब तबका है उनके उत्थान के लिए पचीस करोड़ों गरीबी रेखा से उपर आगए इस देश में करोना काल से लेके एक 80 करोड़ों को अनाज एम्स गोरकपुर में फर्टिलाइजर सड़कों का जाल बिजली पानी विवस्था पांच लाग इलाज के लिए 6000 किस आनखाता में अटलावास विद्याले में मजदूर का बेटा मजदूरी नहीं करेगा ऐसी आनगिना सौगात की लिस्ट है मुझे चार घंटा एनाई के इस कैमरे के सामने खड़ा रहना पड़ेगा या चार दिन जिन्दाबाद जिन्दाबाद फिर एक बार फिर एक बार अब की बार अब की बार चार सो पार चार जून के हो भाईया हो पिछली बार गोरकुरी की जन्ता ने आपको भारी मतों से विज़े करा है क्या इस बार क्या करेंगे इस बार पिछली बार साथ प्रतिशत वोट मिला था इस बार एक आयती हासिक वोटिंग होगी सारे रिकॉर्ड तूटेंगे क्यूंकि यशश्वी प्रधान मंत्री मोध साल के उत्साहित हैं इस रामराजी को जो हमारी संस्कृति ये संसकार है उसको सजोने के लिए और विक्सित भारत बनाने के लिए हर आदमी वोट करने के लिए तयार है मैंने इतना उत्सा 2014-2019 से 4 गुना ज़ादा उत्सा देखा है तो मैं कहता हूं ये चुनाओ नहीं ये म